Hey guys, welcome back to the channel और आज के शुरूम दोस्तों बातचीत करने वाले हैं हम लोग Samsung Galaxy S10 के बारे में और इसके other 2 variants के बारे में तो basically इस phone का जो सबसे smart line है वो बहुती अच्छा लगा मुझे The next generation smartphone with smart screen अभी देखने वाली बात है कि smart phone में कौन-कौन सा नया generation वाले feature add हुए है वो इस video आपको सुरूस से last तक देखने पर बता से लेगा लेकिन वाके में बताने वाली बात यह है कि इसमें कई सारे अच्छे features हैं जो कि आपको पसंद आएगा तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास तक जरूर देखिए और दोस्तों अभी तकर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कि है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबाल लीजिए और मैं आपको साथ शेर करता है उसका quick overview तो दोस्तों सबसे पहले point अपने display के बारे में बात कर लेंगे क्योंकि यहाँ आपके पास जो 3 model है वो है S10, S10e और S10 Plus तो सबसे चोटा height का है निकी सबसे चोटे screen का display है वो आपको मिलता है S10e में जिसमें आपको मिलेगा 5.8 inch का QHD Plus display और इसका display एक Amoled Flat Amoled display होगा अगर बात कर इसके S10 model की तो यहाँ आपको मिलता है 6.2 inch का QHD Plus Amoled Infinitive O display और S10 Plus की बात को यहाँ आपको मिलता है 6.4 inch का QHD Plus Flat Amoled display तीनो की खास बात यह है दोस्तों की तीनो जो है बिलकूल bezel-less है और no notch कोई notch आपको देखने को नहीं मिलता है इसके अलावा जो खास बात वो यह है कि तीनो में models में आपको जो camera है वो in display camera देखने को मिलेगा लेकिन एक छूटा सा hole जैसा side manager आता है जैसे कि आप camera में देख पा रहे है, screen पे देख पा रहे हैं आपको starting के दो model S10E और S10 में आपको front में single camera देखने को मिलता है और जबकि S10 Plus में आपको dual camera देखने को मिलेगा हाला कि इसके megapixel के बारे में आपसे मैं आगे बात करूँगा फिलाल में आपसे display के बारे में बात कर रहा था और अगर PPI की बारे में बात करें तो S10E में आपको देखने को मिलता है 438 PPI जबकि S10 में आपको 550 और S10 Plus में 522 PPI देखने को मिलेगा अगर अपने second point processor के बारे में बात करूँ तो यहां आपको बता दो कि Samsung का अपना processor है Octa Core Samsung Inox का processor वो आपको देखने को मिलेगा जो कि इसका सबसे latest variant है Inox 9820 SOC यह आपको processor देखने को मिलेगा जो कि दोस्तों बहुत ही शांदार performance देने वाला processor है जो कि 7 nanometer technology के साथ बना है लेकिन किसी किसी reason में जो इसका 8 nanometer technology वाला processor वो यूज किया जा रहा है including India अब दोस्तों अगर बात करें अगले point वो है camera के बारे में वो बहुत जबरजस्त है इसका क्योंकि इसका style है innovative style है जो design है वो मुझे काफ पसंद आ रहा है देखने में तो सबसे पहले आपको यह बता दू कि यह dual camera वाला phone नहीं है यह triple camera वाला phone है जो कि back में मिलता है और front में आपको single camera में मिलता है double camera मिलता है तो सबसे पहले बात करें इसके triple camera के बारे में जो कि 12+, 12+, 16MP का जिसमें आपको aperture जो है 1.5, 2.2 और 2.4 देखने को मिलता है जिसमें autofocus के लिए अलग camera है ultra wide angle के लिए अलग camera है और कई सारे features के साथ यह camera आता है triple camera अगर इसके front camera के बात करें आपको यह बता दो कि जो starting के दो model है S10 और S10E इनमें आपको single camera front में देखने को मिलेगा जिसमें 12MP का camera यूज हुआ है जिसका aperture जो है 2.4 लेकिन यदि इसका third model और higher variant की बात करें निकि S10 plus की यहां पर front camera भी आपको double camera देखने को मिलता है जिसमें आपको 12MP का camera देखने को मिलेगा 2.2 और 2.4 aperture के साथ तो यह था दोस्तों basically इसका camera का performance इसके साथ इसके साथ इसमें कई सारे features जो हो enable है जो की बहुत ही शांदार performance देगा क्योंकि पैसा भी आप से उसी हिसाब से लिये और अब दोस्तों अगले point battery के बारें बात कर लेते क्योंकि battery का भी उतना ही एहम roll है जितना की दोस्तों camera का बिना battery का camera भी नहीं काम करता है तो इसका सबसे base variant है नहीं कि S10E इसमें आपको मिलता है 300mH की battery S10 में आपको 3400mH की battery मिलती है और इसका जो higher variant है S10 Plus उसमें आपको मिल रही हो बहुत कम मिल रही है और अपने अगले point RAM और storage के बारें बात कर लें दोस्तों तो अच्छा होगा क्योंकि यहां पर आपको 6GB RAM, 8GB RAM और 12GB RAM के साथ साथ 128GB का internal storage और 512GB का internal storage देखने को मिलेगा और यहां पर आपको S10 Plus में 12GB के साथ 512GB का storage मिलता है जबकि S10 में आपको 8GB के साथ 512GB भी अबलेबल है और 6GB के साथ भी 512GB भी अबलेबल है और बाकी दो models के साथ आपको कौन सा RAM किसने storage के साथ मिलता आपको स्क्रीन पर देख रहा होगा दोस्तों इसके लाए दोस्तों अगर बात करें इसके कुछ other features के बारे में कुछ other sensor के बारे में आपको बदा दू कि इसका वाइफा कनेक्टिविटी वो भी latest है Bluetooth 5.0 है जो की latest है GPSP है इसमें और कई सारे other sensors भी है जैसे की accelerometer sensor, ambient light sensor, barometer sensor, digital compass, xyroscope, heart rate sensor, pro-maximity sensor, RGB light sensor और जो सबसे अच्छी बात है जो कि मैं आपको स्टार्टि में बताना भोल लिया है वो यह है कि यह ultrasonic fingerprint sensor के साथ आता है क्योंकि आपके screen को light screen को भी check करेगी और वो उसके business भी इस smartphone को open कर सकती है Face sensor तो इसमें already है ही और अब दोस्तों अपने last point price और sell के बारे बात कर लेते हैं तो अच्छा होगा क्योंकि यहां पर जो इसका price है वो इंडिया में कैसा रहे है 59,000 से start होता है 66 में भी है 73 में भी 84 में भी है इसका जो variant है और जो इसका storage उसके recording इसका price दोस्तों इसी के आस पास है जो कि आप screen पर देख पा रहे हैं इसके अलाब अगर दोस्तों गर बात करें इसके booking की प्री booking की तो आपको बता दो इसके official website में आपको यहां पर प्री booking का option मिल जाएगा जिसका link आपको निचे description मिल जाएगा इसके अलाब दोस्तों जो other online marketing sites है Flipkart, Amazon, Paytm इन पे भी बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा और इसकी जो flagship sale है वो भी बहुत जल्दी इन websites में देखने को मिलेगी शायद 8 marks से ही तो उमीद करता है दोस्तों कि ये वीडियो को पसंद आया हो अगर ये वीडियो को पसंद आया दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करके शेर करना बिल्कुल ना भूले और अगर चैनल पर पहली बारा है दोस्तों तो मेरा मनुगल बहाने के लिए और गुपाल साओ के कि मेरे साथ जुन दें के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाले तो आज के स्टों दोस्तों बस इतना ही मिलते हैं अगले किसी टेक कंटेंट के साथ तब तक के लिए दोस्तों टेक केर बाई बाई